ये जबाए लेकर आई हूं आपके श्चाय के सांट पा सकते हैं। अबमी को भेशा को एशे के शाय चाह नोगे सब्सक्राइब और युदिली के सब्सक्राइब। उसको हम छोटी चोटे रींग काटने के बाद जो बीज का बीज वाला पौरशन आ मुसको निकान लेंगे इस प्रखार हम साधी रींग तयार कर लेंगे देखे रींग दिखने में पितनी सुंदर है जैसे इसका नाश्टा ही पहुत सुंदर लगेगा आप मेरी वीडियो गंतों तक देखेगा अब इसमें सिंपल मसाला डालेंगे आदे चमच हमना हल्दी पाउडर डाला है टेस्ट के अकॉडिंग हम नमक डालेंगे नमक के बाद हम इसमें आदास निबूनी चोड़ लेंगे आप चाहते हैं गरम मसाला भी डाल सकते हैं और जरूत के हिसाब से हमें उसमें 2-3 चम बैसन की डालेंगे और उसको मिक्स कर लेंगे हलके आतों से विक्स करें नहीं तोट जाएगी आप इसको बारिश में इंजोई कर सकते हैं मेरी वीडियो कौन तक जरू देखिएगा और रिंग कैसी लेगी चटपटी आपको बताईएगा थोड़ा थोड़ा बेशन करके हम डालेंगे और इसमें साहल कास अगर पानिक प्रकार हमें सारी दिंग तैयार करनी है आप बनाएंगे तो जरूर हर किसी को यह नाश्ता पसंद आएगा और चाय के साहथ आप जरूर एंचोय करें इस प्रकार हम मीडियों फ्लेम पे तेल में सारी दिंग को डाल देंगे वह उलग पुलोट करते हुए हम ब्राउन हमें तक तालेंगे उसके बाद हम निकाल लेंगे आपको इनाश्ता कैसा लगा वीडियो केंते तक जरूर बताएगा और आप जरूर बनाएगा इस बार नाश्ता को ट्राय जरूर कीज़ेगा यह हमारी चटपटी मीड शीरिंग बनके तैयार है ओके थैंक्यू